तो चलिए मैं प्रोग्राम शुरू करता हूं। दुनिया को सच्ची राह दिखाने वाले महान क्रांतिकारी विचारक Karl Marx एवं भारत को सच्ची राह दिखाने वाले महान विचारक बाबा साहब अंबेडकर को नमन करता हूं और साहित्य के इस मंच में महान विद्वान महापंडित राहुल सांकृत्यायन को मैं तहे दिल से नमन करता हूं। आज मैं कुछ कविताएं और दो लघु कथा लेकर बैठा हूं। सबसे पहले मैं एक लघु कथा सुना रहा हूं। लघु कथा के मर्म तक पहुंचने का प्रयास कीजिएगा। देवताओं का मंत्री, ये साहित्यनामा में छपा था, ठीक है। देवताओं का मंत्री। विष्णु ठाकुर जी जुड़ चुके हैं, रामकुमार भांभू जी हैं, सबको नमस्कार। अमृत गोराई। रंजीता के मन में उथल पुथल चल रहा था। गर्म दूध सी प्रसन्नता रह रहकर उफन रही थी। शीतल जल सी आशंका की बौछार से तुरंत शांत हो जाती थी। सोचते सोचते और टहलते टहलते वह अमित का घर आ पहुंचा। अमित ने आंगन में खटिया बिछाते हुए हाल चाल पूछा। हाल चाल क्या बताऊं भतीजा, खटिया पर बैठते हुए रंजीता बोला, पता नहीं इस साल क्या होगा। कुछ क्षण रुककर वह पुनः बोला, हालांकि पानी बीस आड़क है। हैं? मतलब यह अमित की समझ से बाहर की बात थी। <laughs> रंजीता हंसने लगा। हंसते हंसते बोला, सचमुच आज की पढ़ाई लिखाई में कुछ नहीं रहा। पहले की पढ़ाई लिखाई में दम था। पहले का मैट्रिक पास आज के आई बी ए एम ए का कान काट देगा। बड़ी टाइट थी। गुरुजी की मार, उफ। फूफाजी जी जो बोले उसका अर्थ तो बताइए। <laughs> अरे इस साल खूब बारिश होगी, खूब। समुद्र में पचास, पर्वत में तीस और धरती में बीस आड़क। किसने बताया आपको? बताएगा कौन? इस साल का माने चौदह सौ सत्ताईस बंगाब्द बंगाब्द का पंचांग खुद देख लो। बेनी माधव सील के पंचांग में क्लियर कट लिखा हुआ है, एकदम क्लियर कट। अभी तो पंडित जी पढ़कर सुना रहे थे। हम्म अमित थोड़ा मुस्कुराया और बोला, फूफाजी तब तो इस साल धान भी अच्छा होगा। हाँ हाँ, धान पंद्रह, धन वृद्धि बीस, प्रजा वृद्धि सत्रह, आरोग्य चौदह, धर्म इक्कीस और वाह, तब तो खुशहाली छा जाएगी, लोग सुख शांति से रहेंगे, बहुत अच्छा।
उम्मीद कम है बाबू। रंजीता ने लंबी सांस छोड़ी और गंभीर हो गया। मस्तक पर चिंता की लकीरें उभर गई। क्यों? जब सब कुछ इतना अच्छा है तो सब कुछ तो अच्छा है, परंतु मंत्री अच्छा नहीं है बेटा। मंत्री शनि है, शनि। वो आम पब्लिक का भलाई कभी नहीं चाहता है। अरे बाबा, तो उसे हटाने का उपाय? <laughs> किसका बूता है कि उसे हटा देगा भतीजा? वह तो देवताओं का मंत्री है। देवताओं का मंत्री? हाँ, देवताओं का मंत्री, बुध राजा शनि मंत्री। तुम ये सब नहीं समझोगे। <laughs> भीतर से आतंकित रंजीता ऊपर से कट हंसी हंस रहा था। मना करो ना क्या अब अगली लघु कथा जो है उसका शीर्षक है एक था बत्तख। दादाजी आज कौन सी कहानी सुनाएंगे? बड़कू ने पूछा। बेटा आज इतिहास की एक कहानी सुनाऊंगा। जी सुनाइए, छोटकू बोला। दादा दादाजी कहानी सुनाने लगे। एक था गांधी, एक था इरविन और एक था बत्तख। हम्म उन दिनों गांधी जी नील किसानों की परेशानियों को समझने के लिए चंपारण के इलाके में गए हुए थे। भले ही वे उस समय देश के बड़े नेता नहीं बने थे, परंतु चंपारण के लोगों की निगाह में वे एक मसीहा के रूप में छा गए थे। हम्म इरविन नील खेतों का मैनेजर था। उसने एक दिन गांधी जी को वार्ता करने के लिए रात्रि भोज में आमंत्रित किया और गांधी जी ससमय पहुंच गए। हम्म वार्ता हुई, रात्रि भोज हुआ और अब इरविन के कहने पर बत्तख एक गिलास दूध ले आया। दादाजी रुकिए, पहले यह बताइए बत्तख पक्षी था या इंसान? दादाजी ठहाका मारकर हंसे, फिर तुरंत गंभीर होकर बोले, बेटा वह एक मुसलमान था। उसके मन में कई तरह के विचार उठने लगे। आज हिंदू मुसलमान एक साथ मिलकर देश की आजादी के लिए लड़ रहे हैं। यदि गांधी जी नहीं रहेंगे तो आंदोलन कमजोर हो जाएगा, फिर आजादी। उसका हाथ कांपने लगा। उसने जानबूझकर गिलास को गिरा दिया। हम्म वहीं पर एक बिल्ली थी, उसने दूध पी लिया और लुढ़क गई। बत्तख मियां सन्न होकर खड़ा था। बाप रे, बत्तख मियां ने बहुत बड़ा काम किया, मगर दादाजी हम उसके बारे में जानते क्यों नहीं, इतिहास में पढ़ते क्यों नहीं? छोटकू ने पूछा। दैत बुड़बक, उसने गांधी जी को दूध पिला दिया होता तब ना, बड़कू बोला। है?
तब पढ़ने को मिलता? छोटकू ने आश्चर्य के साथ पूछा। हाँ, बड़कू ने जवाब दिया। हाँ बेटा, दादाजी ने लंबी सांस छोड़ते हुए कहा, और तब आज के चैनल वाले रोज बोल बोल कर हमें रटवाते रहते। एक था बत्तख, वह था। चलिए अब मैं कविता पर आता हूं। रत्ना वर्मा दीदी नमस्कार। और कौन कौन है देखिए, मोबाइल दो ना तुम्हारा, तुम्हारा की रामनरेश यादव जी बड़े भैया नमस्कार। धर्मश्री राजपूत, हाँ मेरा दोस्त जितेंद्र जी जुड़े हुए हैं, नमस्कार भाई। प्रणाम अंकल, धर्मश्री बोल रहा है, अच्छा अच्छा प्रणाम प्रणाम। प्रदीप कुमार नमस्कार, हाँ प्रदीप जी ठीक हैं। चलिए मैं पहली जो कविता सुनाऊंगा, ये कविता बैनर में भी छपा था, ये काफ़ी चर्चित कविता हुई, छोटी कविता है लेकिन इस कविता को लोगों ने काफ़ी सराहा है। भगवान का जन्म। मुझे तो लगता है कि सारी समस्या का जड़ यहीं पर है, इसको समझना है। खैर, देखा नहीं किसी ने और मान गए सब, खोप की दुनिया ने खुदा नाम रख दिया। एक शेर है और, और एक शेर है, इस जहां का अंदाज ही जुदा होता अगर कहीं खुदा होता। अब मेरी कविता भगवान का जन्म, मास संदेश में छपा था। संसार बना जीवन बना तब बुद्धि और मन, जहां बात समझ न आई दिया देवता को जन्म। संसार बना जीवन बना तब बुद्धि और मन, जहां बात समझ न आई दिया देवता को जन्म। बारिश से इंद्र जन्मा, पानी से जन्मा वरुण, आग से अग्नि देव बना, सूरज से बना अरुण। बारिश से इंद्र जन्मा, पानी से जन्मा वरुण, आग से अग्नि देव बना, सूरज से बना अरुण। धन से लक्ष्मी, बल से दुर्गा, सरस्वती बनी ज्ञान से। धन से लक्ष्मी, बल से दुर्गा, सरस्वती बनी ज्ञान से। सृष्टि से ब्रह्मा बना यम मृत्यु के ज्ञान से।
धन से लक्ष्मी, बल से दुर्गा, सरस्वती बनी ज्ञान से, सृष्टि से ब्रह्मा बना यम मृत्यु के अज्ञान से। वायरस से कोरोना जन्मी, नई देवी नया विधान। वायरस से कोरोना जन्मी, नई देवी नया विधान। इसी तरह जन्मा था कभी अल्लाह, गॉड, भगवान। और यही जो है हमारा, हमारे देश में जाति को जन्म दिया। हालांकि पूरे पूरे दुनिया में जाति पर जाति पर रंग रूप के आधार पर, नस्ल के आधार पर काफी अत्याचार हुआ, परंतु हमारे देश में जो हुआ ये सबसे खतरनाक हुआ। कहता है कि केले के पात पात में पात, गधे की लात लात में लात, कवि की बात बात में बात, हिंदू की जात जात में जात। दुनिया का अगर सबसे बड़ा अपराध कोई है तो वो अपराध है मां की कोख को अछूत घोषित करना, जो कि हम बदस्तूर कर रहे हैं, आज भी जारी है। सत्यजीत सत्यार्थी जी बोल रहे हैं कि एक गीत सुनाइए। अच्छा, देखता हूं। तो लोग कहते हैं कि जाति नहीं है, जाति है, शुरू से रहा है। लालन फकीर खूब जोर इस पर, बाउल कवि लालन फकीर इस पर खूब जोर आंदोलन चलाए थे। उन्होंने गाया था, जात गेलो जात गेलो बोले एकिया जो कारखाना, जात गेलो जात गेलो बोले एकिया जो कारखाना। रैदास ने लिखा था, जात जात में जात है ज्यों केतन के पात, रैदास मानुष न बन सके जब तक जात न जात। लोग कहेंगे कि आज जात नहीं है, जातिवादी नहीं है, मगर बदस्तूर है। गांव में दूसरे तरह से है, शहर में दूसरे तरह से है। और इसी पर आधारित है मेरी कविता, हाँ मैं जातिवादी हूं। जरा ध्यान दीजिए। हाँ मैं जातिवादी हूं, हाँ, मैं जातिवादी हूं, जाति देखकर ही किसी का करता हूं स्वागत, देता हूं खटिया, धोता हूं पाँव, पिलाता हूं चाय, मात्र जाति के नाम पर कुछ को कहता हूं प्रणाम। हाँ, मैं जातिवादी हूं, जाति देखकर ही किसी का करता हूं स्वागत, देता हूं खटिया, धोता हूं पांव, पिलाता हूं चाय, मात्र जाति के नाम पर कुछ को कहता हूं प्रणाम। किसी को बुलाता हूं काम पर जाति ही देखकर, किसी को बुलाता हूं काम पर जाति ही देखकर, कुछ खास जाति से कुछ खास काम नहीं करवा सकता हूं, कहना भी पाप मानता हूं मैं। किसी को बुलाता हूं काम पर जाति ही देखकर, कुछ खास जातियों से कुछ खास काम नहीं करवा सकता हूं, कहना भी पाप मानता हूं मैं। कुछ जातियों से डरता हूं मैं, उन्हें लड़ाकू मानता हूं। भले ही इतिहास में भले ही इतिहास में कुछ जातियां परिश्रमी और ईमानदार क्यों न हो, मैं तो उन्हें तुच्छ मानता हूं। कुछ जातियों से डरता हूं मैं, उन्हें लड़ाकू मानता हूं। भले ही इतिहास में भले ही इतिहास में कुछ जातियां परिश्रमी और ईमानदार क्यों न हो, मैं तो उन्हें तुच्छ मानता हूं। मैं शिक्षित हूं, प्रगतिशील हूं, मंच पर बोलता हूं धड़धड़ाकर और खूब लिखता हूं जातिवाद के विरुद्ध, किंतु बाकी समय उफनता रहता है मेरी जाति का उत्कृष्ट जीन, नहीं फेंक पाता हूं मैं उसे बाहर निकालकर। मैं शिक्षित हूं, प्रगतिशील हूं, मंच पर बोलता हूं धड़धड़ाकर और खूब लिखता हूं जाति के विरुद्ध, किंतु बाकी समय उफनता रहता है मेरी जाति का उत्कृष्ट जीन, नहीं फेंक पाता हूं मैं उसे बाहर निकालकर। बेटे बेटियों की शादी के लिए ढूंढता हूं सौ जाति में, भले ही ना हो योग्य, भले ही देना पड़े दहेज, अपनी तो जाति प्यारी है। बेटे बेटियों की शादी के लिए ढूंढता हूं स्वजाति में, भले ही ना हो योग्य, भले ही देना पड़े दहेज, अपनी तो जाति प्यारी है। बंधु, मां की कोख से श्मशान की राख तक, बंधु मां की कोख से श्मशान की राख तक, जाति का यह हम सफर मुझे मान्य है। जातिवाद को सिंचित पोषित करने वाले दस्तावेजी काले बादलों की रिमझिम बारिश में मैं भीगता हूं। दुरभिसंधि के इस जातीय सरोवर में खुशी खुशी अवगाहन करता हूं।
बंधु, मां की कोख से श्मशान की रात तक जाति का यह हम सफर मुझे मान्य है। जातिवाद को सिंचित पोषित करने वाले दस्तावेजी काले बादलों की रिमझिम बारिश में मैं भींगता हूं। दुरभिसंधि के इस जातीय सरोवर में खुशी खुशी अवगाहन करता हूं। इस तरह मैं जातिवादी हूं। हाँ हाँ हूं मैं जातिवादी। इस तरह मैं जातिवादी हूं। हाँ हाँ हूं मैं जातिवादी। क्या तुम नहीं हो? এটা খুলো তো। কি তোমরা কাজ করছো আমি বুঝতে পারছি না। দেখতে পাচ্ছি না না কে কি ই করলো। हाँ मैं देख रहा हूं। रत्ना वर्मा जी नमस्कार दीदी, आप लगी हुए हैं ऑनलाइन नहीं के। सत्यजीत सत्यार्थी जी बहुत अच्छा प्रस्तुति, धन्यवाद भाई।
দুই একটা দিন একটা চলবে।
এগুলা দেখাচ্ছে না কমেন্ট।
राज प्रभाकर जी नमस्कार भाई।
কাকুরটা কমেন্টগুলো দেখাচ্ছে না।
আমারটা হয়ে গেছে।
মানে।
धर्मश्री राजपूत गाना गाइए। हाँ भाई देखता हूँ, गाना तो नहीं आता है लेकिन थोड़ा मोड़ा गुनगुनाऊंगा जरूर। एक बंसी पे एखान থেকে যাও তুমি। चलिए अब मैं एक, एक कविता, अ, फूल कुमारी, हम लोग एक कहानी पढ़े थे बचपन में टू क्लास में, और अचानक कुछ दिन पहले मुझे फूल कुमारी की वो कहानी याद आई और मुझे लगा कि लगा क्या कुछ लिखा गया। पूरी कहानी तो याद नहीं था, जैसे जैसे याद आया, जैसे मैंने दिमाग में बैठा मैंने उसको बनाया। और अब आप लोग विचारिए कि कैसी कविता बनी है। कविता का शीर्षक है राज्य की हंसी। राज्य की हंसी। हम्म, दो शेर कहना चाहता हूं। कुछ भी न हो सका सभी कुछ संजोने में। आ, गौतम भाई जुड़ गए हैं। हाँ भाई गौतम जी नमस्कार। कुछ भी न हो सका सभी कुछ संजोने में, जिंदगी गुजर गई एक हंसी के लिए रोने में। और एक बात और कहूंगा, जरा कविता पर ध्यान दीजिएगा।
इसलिए कहना चाहता हूं कि कविता के मर्म तक जाइए। कविता करना खेल नहीं है, पूछो हम फनकारों से, हम सब लोहा काट रहे हैं कागज के तलवारों से। चलिए अब राज्य की हंसी। बचपन में पढ़ी थी एक कहानी, एक था राजा एक थी रानी, उनकी बेटी थी फूल कुमारी। बचपन में पढ़ी थी एक कहानी, एक था राजा एक थी रानी, उनकी बेटी थी फूल कुमारी। वह हो गई थी उदास राजा के डांटने पर। बचपन में पढ़ी थी एक कहानी, एक था राजा एक थी रानी, उनकी बेटी थी फूल कुमारी। वह हो गई थी उदास राजा के डांटने पर। अब वह न हंसती थी, न गाती थी, न नाचती थी। अब वह न हंसती थी, न गाती थी, न नाचती थी। उसे देख फूलों का खिलना रुक गया था, चिड़ियों ने चहचहाना छोड़ दिया था, बच्चों का उछलना कूदना बंद था। उसे देख फूलों का खिलना रुक गया था, चिड़ियों ने चहचहाना छोड़ दिया था, बच्चों का उछलना कूदना बंद था। चारों तरफ उदासी थी, आशंका थी, एक डरावना परिवेश था। किसान, मजदूर, औरत, मर्द, युवा, वृद्ध, सारी जनता सहमी सहमी थी। चारों तरफ उदासी थी, आशंका थी, एक डरावना परिवेश था। किसान, मजदूर, औरत, मर्द, युवा, वृद्ध, सारी जनता सहमी सहमी थी। हंसो बेटी हंसो कहा गया था फूल कुमारी को, मगर वह नहीं हंसी। हंसो बेटी हंसो कहा गया था फूल कुमारी को, मगर वह नहीं हंसी। राजा हंसा, हा हा हा। राजा ने गाया, आ। राजा नचा, छम छम छम। राजा ने बजाया ढम ढम ढम, मगर फूल कुमारी नहीं हंसी। राजा हंसा, हा हा हा। राजा ने गाया, राजा नचा, छम छम छम। राजा ने बजाया ढम ढम ढम, मगर फूल कुमारी नहीं हंसी। जोकरों को बुलाया गया, या कि शायद राजा ही जोकर बना। जोकरों को बुलाया गया, या कि शायद राजा ही जोकर बना बेटी को हंसाने के लिए, मगर फूल कुमारी नहीं हंसी।
जोकर नाचा, उसका शागिर्द नाचा, उसका बकरा नाचा, उसकी दाढ़ी गिरी, मगर फूल कुमारी नहीं हंसी। जोकर नाचा, उसका शागिर्द नाचा, उसका बकरा नाचा, उसकी टोपी गिरी, उसकी दाढ़ी गिरी, मगर फूल कुमारी नहीं हंसी। अंत में उसका पेट गिर गया, एक बड़ा सा पेट। तब फूल कुमारी हंस पड़ी थी, सारा राज्य खिलखिला उठा था। अंत में उसका पेट गिर गया, एक बड़ा सा पेट, तब फूल कुमारी हंस पड़ी थी, सारा राज्य खिलखिला उठा था। शायद उसी पेट में दफन थी राज, सारे राज की हंसी, सारे राज्य की खुशी। अखिलेश्वर गोराई ने कमेंट किया है, आपका गुनगुनाना पसंद है भाई, सत्यजीत भाई लिख रहे हैं। पुरुषोत्तम जोशी जी नमस्कार सर। गोपेंद्र भाई, गौतम भाई जुड़े हुए हैं, इन्हीं का नाम छूट रहा हो क्या? चलिए टाइम को डालो।
চার মিনিট বাকি আছে আটটা।
हम्म?
আটটা বাজে চার মিনিট বাকি আছে।
एक कविता को काफी सराहा गया, इसको भी मैं पढ़ना चाह रहा हूं। जूता मत बनो, हस्ताक्षर में छपी थी यह रचना। एक शेर, झुककर सलाम करने में क्या हर्ज है मगर, झुककर सलाम करने में क्या हर्ज है मगर, सर इतना मत झुकाओ कि दस्तार गिर पड़े। जूता मत बनो, अगर जूता खाना पड़े तो खाओ जूते, कोई बात नहीं। अगर जूता खाना पड़े तो खाओ जूते, कोई बात नहीं, मगर बंधु किसी का जूता मत बनो। झाड़ो पोछो साफ करो किसी के जूते, कोई बात नहीं। झाड़ो पोछो साफ करो किसी के जूते, कोई बात नहीं, मगर बंधु किसी को जूता मत पहनाओ। यदि मजबूर हो तो किसी के जूते को सिर पर ढो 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 ढो, कोई बात नहीं। यदि मजबूर हो तो किसी के जूते को सिर पर ढो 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 ढो, कोई बात नहीं, मगर बंधु किसी के जूते के आगे सिर मत झुकाओ।
दबी हो गर्दन किसी के जूते के नीचे तो दबी रहे, रो करा हो कोई बात नहीं। दबी हो गर्दन किसी के जूते के नीचे तो दबी रहे, रो करा हो कोई बात नहीं, मगर बंधु उस जूते को मत सहलाओ। जूता पहनकर जाना जहां वर्जित हो तुम्हारे लिए, वहां बिना जूते के जाओ, विरोध मत करो, कोई बात नहीं। जूता पहनकर जाना जहां वर्जित हो तुम्हारे लिए, वहां बिना जूते के जाओ, विरोध मत करो, कोई बात नहीं, मगर बंधु वहां जूते को छिपा कर मत जाओ। एक रचना मैं फिर यहां पढ़ना चाहता हूं। समय बड़ा नाजुक है। Karl Marx ने कहा कि समाज में दो वर्ग है, एक मालिक और एक गुलाम। मालिक अगर मा-, गुलाम पर अत्याचार ढावे तो ये स्वाभाविक है, लेकिन गुलाम अगर उस अत्याचार को स्वतः स्वीकार कर ले, गुलाम अगर जंजीर को आभूषण समझ ले, ये बड़ा घातक है। ये स्थिति जब गुलाम मालिक का विरुदावली गावे, मालिक के फेवर में बोले और गुलामी का गुणगान करे, ये स्थिति बड़ा खतरनाक है। तो इसी पर आधारित है। अ, अकबर इलाहाबादी का की कुछ पंक्तियां मैं कहना चाहता हूं। कोई हंस रहा है, कोई रो रहा है, कोई पा रहा है, कोई खो रहा है, कोई ताक में है, किसी को है गफलत, कोई जागता है, कोई सो रहा है। कहीं नाउम्मीदी ने बिजली गिराई, कोई बीज, बीज उम्मीद के बो रहा है। इसी सोच में तो रहता हूं अकबर, यह क्या हो रहा है, यह क्यों हो रहा है। और आलम खुर्शीद का एक शेर है, बहुत सुकून से रहते थे हम अंधेरे में, बहुत सुकून से रहते थे हम अंधेरे अंधेरे में, फसाद पैदा हुआ रोशनी के आने से। और एक शेर है, गुलामी को बरकत समझने लगे, असीरों को ऐसी रिहाई न दे।
चलिए, समय बड़ा नाजुक है। जब गुलाम भी बोले मालिक की भाषा, जब गुलाम भी बोले मालिक की भाषा, रहे खड़ा उसके पक्ष में, करे प्रतिरोध अपने मुक्ति कामी का। जब गुलाम भी बोले मालिक की भाषा, रहे खड़ा उसके पक्ष में, करे प्रतिरोध अपने मुक्ति कामी का, तो समझो समय बड़ा नाजुक है। जब गुलामी की बिरुदावली गुलाम ही गाहे, नाच नाच कर उछल उछल कर वही लगावे नारा, अंधेरा कायम रहे, अंधेरा कायम रहे। जब गुलामी की बिरुदावली गुलाम ही गाहे, नाच नाच कर उछल उछल कर वही लगावे नारा, अंधेरा कायम रहे, अंधेरा कायम रहे। ओहो, तब समझो समय बड़ा नाजुक है। मालिक को रिझाने आकर उसके सामने जब झुम झुम कर घूमे, बार बार जंजीर को चूमे, और इसके लिए गुलाम उतर जाए प्रतिस्पर्धा में। मालिक को रिझाने आकर उसके सामने जब झूम झूम कर झूमे घूमे घूमे, बार बार जंजीर को चूमे, और उसके लिए गुलाम उतर जाए प्रतिस्पर्धा में, तो समझ लो समय बड़ा नाजुक है। बात सही है कि ऐसा होता है, होता आया है, मगर बड़ी बात है यदि गुलाम ऐसा स्वतःस्फूर्त करे, लोग गुलामी की तरफ दौड़े, तो रुको, सोचो, समझो, विचारो। बात सही है कि ऐसा होता है, होता आया है, मगर बड़ी बात है यदि गुलाम ऐसा स्वतःस्फूर्त करे, लोग गुलामी की तरफ दौड़े, तो रुको, सोचो, समझो, विचारो, क्योंकि समय बड़ा नाजुक है।
হ্যাঁ কম আছে।
কত টাইম আছে?
পাঁচ
পাঁচ মিনিট মাত্র।
বিশ না দশ মিনিট আছে।
আট আটটা তিন হয়েছে।
আটটা তিন হচ্ছে, ঠিক আছে। राज प्रभाकर जी, उषा,
দাঁড়া দাঁড়া।
उषा जी नमस्कार।
সত্যিকার গানটা।
चलिए, मैं ये गाना का ये है, कुछ कविताएं लेकर बैठा था लेकिन नहीं हो पाया। अब गाने की जब फरमाइश है तो थोड़ा गुनगुनाता हूँ, गाना तो नहीं आता है। सत्यजीत जी ने कहा, मेरे दोस्त जितेंद्र जी ने भी कहा, ये गाना है, गाना क्या कहूँ, हबीब जालिब का नज्म है, दस्तूर।
इसको कहने के पहले, गुनगुनाने के पहले गोरख पांडे की चार पंक्तियां कहना चाहता हूं। राजा बोला रात है, रानी बोली रात है, मंत्री बोला रात है, संतरी बोला रात है, यह सुबह सुबह की बात है। दस्तूर हबीब जालिब। दीप जिसका मोहल्ला तिही में जले, दीप जिसका मोहल्ला तिही में जले, दीप जिसका मोहल्ला तिही में जले, चंद लोगों की खुशियों को लेकर चले। दीप जिसका मोहल्ला तिही में जले, चंद लोगों की खुशियों को लेकर चले। वो जो साए में हर मसलहत के पले, वो जो साए में, वो जो साए में हर मसलहत के पले, ऐसे दस्तूर को सुबह बेनूर को, ऐसे दस्तूर को सुबह बेनूर को, मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता। दीप जिसका मोहल्ला तिही में जले, चंद लोगों की खुशियों को लेकर चले। वो जो साए में हर मसलहत के पले, वो जो साए में, वो जो साए में हर मसलहत के पले, ऐसे दस्तूर को सुबह बेनूर को, मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता। मैं भी खाहिफ नहीं तख्ताए दार से, मैं भी मंसूर हूँ कह दो अगियार से, मैं भी खाहिफी नहीं तख्ताए दार से, मैं भी मंसूर हूँ कह दो अगियार से। क्यों डराते हो जिंदा की दीवार से, क्यों डराते हो, क्यों डराते हो जिंदा की दीवार से। जुल्म की बात को जेहल की रात को, जुल्म की बात को जेहल की रात को, मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता। मैं भी खाहिफी नहीं तख्ताए दार से, मैं भी मंसूर हूँ कह दो अगियार से। क्यों डराते हो जिंदा की दीवार से, क्यों डराते हो, क्यों डराते हो जिंदा की दीवार से। जुल्म की बात को जेहल की रात को, मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता। फूल शाखों पे खिलने लगे तुम कहो, फूल शाखों पे खिलने लगे तुम कहो, जाम रिंदों को मिलने लगे तुम कहो, फूल शाखों पे खिलने लगे तुम कहो, जाम रिंदों को मिलने लगे तुम कहो। चाक सीनों के सिलने लगे तुम कहो, चाक सीनों के सिलने लगे तुम कहो। इस खुले झूठ को जेहन की लूट को, इस खुले झूठ को जेहन की लूट को, मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता। फूल शाखों पे खिलने लगे तुम कहो, जाम रिंदों को मिलने लगे तुम कहो, चाक सीनों को सिलने लगे तुम कहो, चाक सीनों को, चाक सीनों को सिलने लगे तुम कहो, इस खुले झूठ को जेहन की लूट को, इस खुले झूठ को जेहन की लूट को, मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता। तुमने लूटा है सदियों हमारा सुकून, अब न हम पर चलेगा तुम्हारा फुसून। तुमने लूटा है सदियों हमारा सुकून, अब न हम पर चलेगा तुम्हारा फुसून। चारागर दर्द मंदों का बनते हो क्यों, चारागर दर्द, चारागर दर्द बंदों का बनते हो क्यों, तुम नहीं चारागर कोई माने मगर, तुम नहीं चारागर कोई माने मगर, मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता। तुमने लूटा है सदियों हमारा सुकून, अब न हम पर चलेगा तुम्हारा फुसून। चारागर दर्द मंदों का बनते हो क्यों, चारागर दर्द, चारागर दर्द मंदों का बनते हो क्यों, तुम नहीं चारागर कोई माने मगर, तुम नहीं चारागर कोई माने मगर, मैं नहीं मानता, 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 मैं नहीं मानता।
आठটা বারো
टाइम नहीं, तीन मिनट।
रामकरण सोनी जी बड़ी लेट से आए भाई। बानेश्वर महतो प्रणाम गुरु जी। शिव कुमार यादव जी नमस्कार सर, आपका आना मेरे लिए बड़ा सौभाग्य की बात हुई। चलिए अब अंत में मैं एक कविता कहते हुए समय, समय भी तो जवाब दे रहा है। क्या, क्या टाइम हुआ?
আটটা তেরো।
तेरह ना, वहाँ सात मिनट। अच्छा ठीक है, मैं अब अंतिम कविता पढ़ना चाहता हूँ। एक तारा पढ़ी दूँ, एक छोटी सी कविता पढ़ने के बाद मैं अंतिम कविता पढ़ूंगा।
एक छोटी सी कविता मैं पढ़ना चाहता हूं। लोगों की भावना को बड़ी ठेस पहुंचती है, तो मैं कहना चाहता हूं लोगों को कि इंसान होने की पहली शर्त है तार्किक और बेहतर सोचने की काबिलियत का होना। अगर आप में तार्किकता नहीं है, बेहतर सोचने की काबिलियत नहीं है, तो आप इंसान होने की पहली शर्त को पूरा नहीं कर रहे हैं। और यही कारण है कि आपकी भावना को चोट पहुंचती है। मैं तो इतना ही कहूंगा, कबीर की बा-, बात, साधु ऐसा चाहिए जैसा सुख सुहाय, सार सार की गही रही थोथा दे उड़ाए। जो थोथा को पकड़ा उसकी भावना को चोट पहुंचती है, इसलिए सार को पकड़ना है। तुम्हारी भावना, चलिए, तुम्हारी भावना कितनी नाजुक है जी, ठेस लग जाती है उसे तुरंत, चोटिल हो जाती है मात्र एक शब्द से। तुम्हारी भावना कितनी नाजुक है जी, ठेस लग जाती है उसे तुरंत, चोटिल हो जाती है मात्र एक शब्द से। मात्र एक वाक्य हिला देता है उसके जड़ तक, मात्र एक वाक्य हिला देता है उसके जड़ तक, उखड़ जाता है वह एक छोटी सी कविता और एक छोटी सी कहानी से। बहुत दुख होता है हमें जब देखता हूं तुम्हारी भावना को किसी कूड़ेदान पर पड़े पड़े दम तोड़ते हुए। बहुत दुख होता है हमें जब देखता हूं तुम्हारी भावना को किसी कूड़ेदान पर पड़े पड़े दम तोड़ते हुए। और तब अचंभित होते हैं हम कि क्यों नहीं सोचते हो तुम, और तब अचंभित होते हैं हम कि क्यों नहीं सोचते हो तुम अपनी जड़ विहीन भावना की जड़ के बारे में। करते हैं।
पाँच मिनट।
चलिए अब अंत में मैं एक और कविता सुनाता हूं और इसके बाद आप सबों से विदा लेता हूं। उसके पहले दो पंक्तियां कहना चाहता हूं। कविता का शीर्षक है जाओ उन्हें प्रणाम करो सिर झुकाकर। इसे मेरी वंदना समझिए। जब प्रोग्राम शुरू होता है तो लोग वंदना कर, वंदना करते हैं प्रोग्राम शुरू करने के लिए, मैं अंत में वंदना करता हूं। तो उसके पहले मैं, अ, दो पंक्तियां कहना चाहूंगा कि परिश्रम की मिसाल है जिस पर कर्जों के निशान है, परिश्रम की मिसाल है जिस पर कर्जों के निशान है, घर चलाने में खुद को मिटा दिया और कहीं नहीं, और कोई नहीं, वह किसान है।
जाओ उन्हें प्रणाम करो सिर झुकाकर। ध्यान दीजिएगा। देखो उस खेत में, देखो उस खेत में जानवरों के साथ में अन्नदाता काम कर रहे हैं रक्त सींचकर। देखो उस खेत में जानवरों के साथ में अन्नदाता काम कर रहे हैं रक्त सींचकर। उन्हीं के भरोसे जीता है तू शान से, उन्हीं के भरोसे जीता है तू शान से। अरे वही तुम्हारा, वही तेरा रक्षक है परमेश्वर। जाओ उन्हें प्रणाम करो सिर झुकाकर। देखो उस खेत में जानवरों के साथ में अन्नदाता काम कर रहे हैं रक्त सींचकर। देखो उस खेत में जानवरों के साथ में अन्नदाता काम कर रहे हैं रक्त सींचकर। उन्हीं के भरोसे जीता है तू शान से। अरे वही तुम्हारा रक्षक, तेरा रक्षक है परमेश्वर। जाओ उन्हें प्रणाम करो सिर झुकाकर, जाओ उन्हें प्रणाम करो सिर झुकाकर। देखो मजदूर मजदूरीन कर्मरत है विश्रामहीन, कड़ी धूप में भार, कड़ी धूप में घर्म सिक्त भार लिए सिर पर। देखो मजदूर मजदूरीन कर्मरत है विश्रामहीन, कड़ी धूप में घर्म सिक्त भार लिए सिर पर। ठंडे महल में तेरा वास, ऊपरी मंजिल पर विलास। ठंडे महल में तेरा वास, ऊपरी मंजिल पर विलास। अरे उन्हीं के सहारे तू उठा है ऊपर। जाओ उन्हें प्रणाम करो सिर झुकाकर, जाओ उन्हें प्रणाम करो सिर झुकाकर। देखो मजदूर मजदूरीन कर्मरत है विश्रामहीन, कड़ी धूप में घर्म सिक्त भार लिए सिर पर। देखो मजदूर मजदूरीन कर्मरत है विश्रामहीन, कड़ी धूप में घर्म सिक्त भार लिए सिर पर। ठंडे महल में तेरा वास, ऊपरी मंजिल पर विलास। अरे उन्हीं के सहारे तू उठा है ऊपर। जाओ उन्हें प्रणाम करो सिर झुकाकर, जाओ उन्हें प्रणाम करो सिर झुकाकर। देखो उन कंगालों को झुला लिए भिक्षुकों को, पेड़ के नीचे कौन है सब, हाय रे बेघर। देखो उन कंगालों को झोला लिए भिक्षुकों को, पेड़ के नीचे कौन है वो सब, हाय रे बेघर। सब कुछ लूट लिया तूने, जला देंगे वे क्रोधाग्नि में। अरे जल्दी पाप मुक्त हो क्षमा मांग कर, जाओ उन्हें प्रणाम करो सिर झुकाकर। देखो उन कंगालों को झोला लिए भिक्षुकों को, पेड़ के नीचे कौन है वो सब, हाय रे बेघर। सब कुछ लूट लिया तूने, जला देंगे वो क्रोधाग्नि में। अरे जल्दी पाप मुक्त हो क्षमा मांग कर, जाओ उन्हें प्रणाम करो सिर झुकाकर, जाओ उन्हें प्रणाम करो सिर झुकाकर।
आठटा विषय।
अरे अरे वैसे नहीं, पांव छूकर।
And says.
जाओ उन्हें प्रणाम करो सिर झुकाकर, जाओ उन्हें प्रणाम करो सिर झुकाकर। और समय नहीं है, मुझे इतने देर तक बर्दाश्त किया आप लोगों ने, आप लोगों को मेरा साष्टांग प्रणाम। आदरणीय देवेंद्र जोशी जी बहुत ही प्रगतिशील सोच के व्यक्ति हैं, मैं उन्हें प्रणाम करता हूं, जन सरोकार मंच का आभार व्यक्त करता हूं और आप सबों को मैं धन्यवाद देता हूं। नमस्कार, नमस्कार।